मज़ा नहीं है तो अब क्या करूं यार मैं कुछ मदद करूँ हा अरे घबरा क्यों गया है महबत में खत बहुत लिखे हैं मैंने हा और इस दो गलत भी क्या है क्या खरत है इसमें भई दिल के एहसास का इजहार लफजों में बया करने का मज़ा ही कुछ और है क्या मतलब दादर जी है मतलब प्रेम पत्र लिखने का मज़ा ही कुछ और है यह पिलकुछ सही तरीका ढूंडा है योगी ने वह आजकल तो जिससे देखो वह बस फोन पर ही बातें करता रहता है है ना वो शायर मुनवर राना ने इसी लेबल को सही कहा है गुफ्तगू फोन पर हो जाती है राना साहब अब किसी च्छत पे कबूतर नहीं रेज़े जाते हैं गुफ्तगू मतलब बातचीत तू नहीं समझेगा महबत में अच्छी उर्दू का इस्त अगुफ्त दाधाजी वड़ी पॉंचे और चीजा है? तेरा दाधा कौल जीत के लिए भी मैने ये चिट्टी लिगी ती जवानी में अग बात कर रहा दादाजी फिर मेरे दादाजी के लिए भी लिखा और आपने तेरा दाधा था चिचो रहा था प्यार भी किया तो जा तो मैं किसी को क्या बताऊँगा हाँ देखो ये राज हम चारों के बीच में रहेगा ठीक लड़े लेकिन ये मोहिन के बेटे को तू समझा दा या इसके तो पेट में बात ही नहीं पच्छती हाँ वो दादा जी मैं क्यों बुलूँगा अम लिखो तो सी दादा जी हाँ ला किस गधे ने लिखा है किस जाहिल ने लिखा है ये बताऊ तू ने लिखा है ये क्या नींद में ये छोटी की मातरा होती क्या क्या सूचे की लड़की जबान भी नी जानता लड़का हाँ ठीक हाँ तो क्या लिखो जाने मन मेरी जान जाने जाना दादा जी गुंजन वाभ पेखोग, महभूबा का नाम नहीं लिखा जाता, उसे जान कहते हैं, जान, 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 गुंजन, तेरी जान है न, तो आशिक का खत है, पढ़ना देख भाल के, रख दिया है कागस पे, खले जान निकाल के, जाना, पेखोग, प्यक्त है, वाबा तो बोलोगा ही, वाबा, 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 यह मीना बात, जाने जाना तुम्हारे बारे में क्या लिखो तुम्हारे केसु तुम्हारे रुखसार तुम्हारी जुल्पों के पेचों हम दादा जी, जुक्ति ये जिन म leva letter लिख रहे हैं गुम्जल भाबी को समझाने के लिए जिन भाजस में भेजना पड़ेगा अच्छा नहीं लगा हाल तू है आप बात कर रहे हैं ऐसे खत लिख लिख कर तो मैंने कई लड़ क्या पटा ही कॉलेज में दादाजी आपका जमाना कोई और था अपली जबारी जबारी जबान में लिखिए अभी ये बताईया रुकसार क्या है हाँ मैं वही सोच रहा था मे आप पागल है यार अच्छा मजब कर तो हलका लिख़ु हमेरी प्यारी जब से तुम्हें देखा है मेरी रातों की नीच चलिगए और दिनका चैन यह तो यह तो यह तो शारी में लिख दो शारी में लिख देतां है मैं दादाज, अभी तो पक्का जगीन हो गया आप अपने जवान में बहुत सरे लब लेटर लिखते होंगे और क्या? वही, आज मुझे अपनी महबुबा को लिखा वो पहला प्रेम पत्र यादा क्या? क्या लिखा था? सुबह को मल कर चेहरे पर शाम लगा के आँखों में टांक के जूड़े में दिल मेरा जाम सजा के सांसों में आपना ही दुनिया में एक कयाम आता ही है अरे बाप रे दादाजी, आप तो कमाल है अप उरानी चिठी दे दो हमें तेरी दादी को क्यो लिखो आप रेम नदा? क्या है क्यों मुखबत नामा महबुबाओं को लिखा जाता है पत्यां को नहीं हूँ क्या है अरे क्या कहूँ मैं उसके तारीफ में? ने ठंकी शकल है, ने ठंकी आके है दादी जी रुक भी जाओ ना भी क्या रुक जाओ? उसके बालों को मैं गेसु कह सकता है आप समझ नहीं रहे, आप तू किजिए उगी आप समझ नहीं रहा हूँ मैं अरे गेशू खूपसूरत बालों को कहा जाता है उसके सर पर हाथ फिरो तो पंदरा बीज बाल तो ऐसी आजाते है हाथ में तुम तुम मुझे ऐसे देख रहो जैसे दादी पीछे आके ख़ड़ी मेरे बाल गेशू नहीं है मेरा चेहरा वह तो मैं से पुहबत नामा महबूबां की नाम लिखा जाता है पत्नी के नहीं अच्छा बताये कीतनी महबूबाही थे आपकी एक तो कोई नहीं अरे तुमारा के रेक्टर तो पहले सी खराब था बस मैं ही नहीं देख पाई अब लाव लेटर में अब दिखते थे, तुम्हें शरम नहीं आते, अपने पोतिया और उसके दोस्तों के साथ इस तरह की बाते करते हो ची? अधिम्हें अधिर भी हैं, बच्छों कछांद आजी मराक करा था मजाक नहीं कर रहे थे इतने सानों से जो दिल में बाते थी ना, वो निकाल रहे थे तुम कहाher बहुलाबलेटर बावी तक में ठीकी पचाना है ओnh, चला जला 지대 दЕल में तो हमेशा तुम महीं रहे हो हां, छोड़िये, छोड़िये अरे तुम्हारे आवा मेरे दिल में रहे कॉन सकता है मैंने, मैंने सब सुन लिया है, अभी चलो मेरे साथ नीचे, सब के सामने तुम्हें जलील करूँगी, दिखाओ अपने प्रेम पत्र मुझे, डॉक्टर परी का है, हाँ, सर, वो वाश्रूम कई थी, मैं बुला के आ रहे, क्या हुआ, क्या हुआ, सॉरी सर, वो मैं थूरा लेट हो गई, एक्चली मैं स्टॉमक इस वरी अपसट तुडे, सर, ऑपरेशन करे क्या, डॉक्टर, अब तो सब ठीक है न, कुछ गरबर तो नहीं होगी न, अरे-अरे, डॉन्ट वरी, नथिंग, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, डॉक्टर ने, हाँ, मैं देखते हूँ, सर, पेशन की रिपोर्ट आई है, क्या वह तुझे, तो इतने एजट के हूँ आज, क्या पताओ यार, अरे, कल रहाता, इन लोगों ने दरवाजा ही नहीं खोला, फिर मुझे पाइप चड़के अपने कमडे में जाना पड़ा, ये, कुछ भी नह है, जब मैं सूने की कोशिश कर रही थी न, इन लोगों ने इतना हंगामा मचाया कि पूछ मत, पकड़े गए तो, मैंने योगी पकड़ा गया, मतला, वो बिचारा अपने फ्यांसे से मिलने गया था, और कब, आथ ही रात को, कैसे, पाइप चड़के, पकड़ा गया, उसक क्या हुआ, फिर उसके पापा भी महा आए, और उनुने पोशिश की, रसी से उपर चड़ने की, लेकिन गिर कर अपता है, और मुस्स्ट टू फ्रोस से, क्या, वाट्स रॉंग विध यू गाईज, सॉरी सर, वो डॉक्टर नहीं है, अच्छली बोल रही थी कि पेशिट को सब्सक्राइब कर अच्छली में तो महीं ने लग चाएंगे, तो मन्स, ही विल बी फाइन टू वीक्स, होगे, पाप पच क्या, हाँ बाप तो बच क्या, लेकिन यू भी नहीं बचेगा, पता मेन अंकली क्या बोला, अंकल, अगर मेरे बापा होते ना, तो उनको उधरी को सब्सक्राइब के लेती है, मसात है, रिलाक्स, थोड़ा पेन होगा, डॉक्टर गंगुली, आप पेशन से बात कीजिए, यस सर, सर, आप तो मुझे काफी ब्रेव लग लग रहते हैं, तो मिर आप यसा क्यू रेक्शन दे रहे हो, आपको पता है, डॉक्टर निहा क्या ब बल्लक्स, जस थोड़ी से तकलिफ, इसके बद साघा पेन गायब, पाइस का प्र्प्रबल्म हमेशा के लिए दूर, पाइस? मुझे कब पाइस की तकलिफ हुई, क्या मतलब? पाइस की प्राप्장님 नहीं तो फिर क्या है? नहीं, पाइस के लिए मुझे तो इंट स्टैंड क तभी में सोचू कि आप नुबजी अनिस्थिसिया क्यों दे रहे हैं कि अज़िए प्राइल्स के प्राइल्स के प्राइल्स को थी मैं लेट में मैं पहले आगें सर मेरा ड्यू ते नेक्स्ट आपरेशन में है दॉक्टर मेरा बेकसाइड नंभ फिल रहे हैं दॉक्टर कोई नसर सम्सेम रेट पर इंटस्टान के प्रॉलिम कोभी दूर कर देंगे तो वरी चिल सुछ चिल डॉक्टर, मेरा बैक साइड नंग फिल हो रहा है अ भाई, ये अस्ताद रहीम खान साप का घर, इधर सीखने आप तिया पाप भी अधर से आवाजे कैसे आ रही हैं? बिजली के जड़के दे रहे हैं सादन को चुप रहे तू, ऐसे ही उस्ताद लोग रियास करते हैं, पता भी है कुछ? अच्छा भाई ओई, वो देख भावी भावी नहीं है? फिर ये मेरे वली भाई ओई बबलू, ठंडरा क्यारा, ओई तेरी भावी है सुर्जीत, जो मुझे पसंद आती है वही तुझे पसंद आती है और मिलती किसो को नहीं, मैं बता रहो ही गलत बात है ये क्या बजा रही हो? ये तो राग बिलावलार राग खमाच का मिश्रन है लेकिन जो भी बजाया, दिल से बजाया वाह, वाह, माशा अल्लाः है ना, मेरे को भी बड़ो मसा आया सच में यार, बावी ने कमाल कर दिया, बावी अब बावी ने जी, बावी, बावी, बावी ना वैनन का जी नहीं, ये गुंजन है, गुंजन शर्मा पैसे आप लोग? हो जी लेटर देने आया है लेटर? संगीत, संगीत सीखने आया जी आप से बहुत नाम सुना आपका आपके कदमों में थोड़ी जगा मिल जाती तो भाई तू बैठ एक में एक मिल एक में एक मिनिट का देखे कितना बावला और आप से सीखने के लिए तू लेटर दें भाई जी आप सखाएंगे ना में अच्छा अच्छा कुछ गाखें सुनाओ जी गाने में अस्तार सेखने हैं जी वह तबला है वरकुर्दार तबला है यह वाना सितार चिखा दीजिए यह हार्मोनियम है अच्छा फिर तो स्ताज जी गाई देते हैं जी यह कौन सा राग है और हम तो यह गाना गाने नहीं वालते हैं और राग हम ढूंड के आते हैं जी जी इसे देखना एक बार योगी की शादी हो जाएगी ना तो पापा और उसके बीच में रोज की तूतू में बंद हो एक दम लामिनेटेड पीस हैं अबे क्या हुआ इतना आफ क्यू रहे है किसी को मार के बागाएगा है अरे हाँ है कभी क्या यह तब से देख रहा हूं आद में बड़ा सम्राल के ले जा रहा है अरे नहीं नहीं निशा के लिए नहीं यह यह तो पीवो के लिए है क्या देख अधी है उसके अधी है इसकाँंट चल रहा था इसलिए ले है और वैसे भी मेरे काड पर पांच और पे कैश्बैक था खाएग ता जो भी वाथ है लेकिन रोज रोज डेने होरे है क्या बहल रहन यह यह कर है कि मांइड यह ओ आउन बिजिनस और वैसे भी नवागा इसे आपको क्या जा क्या होल रहा है ठीक है यह जब इसके बच्चे होगे ना तब उसे हमें गिफ्स लागे देने पड़ेंगे अच्छा बेटा तू घर पे चल मामू के सामने बोले चल तो इस ते क्या हुआ अपिस से आ रहा है तू छोड़ना इग्नोर कर अरे रोक रुकना क्या है कोई अपने बाप से ऐसा सलुक करता है क्या अड़ा रहे बात कर रहा हूं ना तुझ से फूफा जी प्लीस अभी हम जल्दी में गर पे महमान आने वाले हैं आज अरे कौन महमान रहा सुना मैंने बोले मैं भूफा नहीं हूं इसका अभीर तुने क्यों नहीं बताया हूं चलो योगी फोटो दिखा लड़की की देखें मिशार जी ना तो मैं आपका बेटा हूं और ना मेरे बाप हैं क्यों दिल तोड़ने की बात करता हमेशा तेरी मां उपर से देखेगी ना बहुत त चला जा तू चला जा पैसे तो देदे हाँ पैसे देगे जा मुझे पता है कितना पैसा कमाता है तू एक लाग से उपर की सेलरी है तेरी तेरी आफिस गया था पता लगा मुझे ना पैसा कमाता है अपने बिमार बाप के लाज के लिए पैसे नहीं देगा मुझे दे पैसे कब बाप बिना इलाज कहीं मर जाए अरे प्रकाश का घर तो वैसे भी चल जाएगा ये विवेक कमाता है उसकी खुद की दुकान है योगी भी तो कमाता है बाउजी की पेंशन भी आती है लेकिन मेरा सारा तो तू ही है ना बेटा उड़ापे की लाठी है मेरी क्या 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 बोल रहा है ये ये कह रहा है कैसी लाठी क्या कभी आप कभी का सारा बनें आज तक कभी बाप का प्यार नहीं दिया कवीर को आज उससे हिसाब मांग रहे हैं अरे शरम आनी चाहिए आपको अच्छा अब तू भी बोलेगा मुझे तेरी इतनी मजाल अरे बड़ों की इस्जत करनी नहीं आदी तुझे इसलिए उपर वाले ने तेरी आवाज चिन लिए अगर मेरे भाई योगी को कुछ भी कहा ना हाथ तोड़ दूगा अच्छा अच्छा इस ना हुआ अच्छा अच्छा ना हुआ पको झाल झाल